नमस्कार, juhi singh ki duniya में आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसा हेयर ऑयल जो आपके बालों को लंबा, घना और खूबसूरत बनाएगा। तो इस हेयर ऑयल को बनाने के लिए मैंने क्या-क्या यूज़ किया है और ये हेयर ऑयल मैंने कैसे बनाया है, तो चलिए वो आगे वीडियो में देख लेते हैं। तो इस हेयर ऑयल को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है नीम की पत्ती, करी पत्ता जिसे मीठा नीम भी बोलते हैं, कलौंजी, मेथी दाना, अरंडी का तेल और ग्लिसरीन, गुलाब जल, एलोवेरा। एलोवेरा चाहे आप तो बाज़ार वाला भी ले सकते हैं अगर आपके पास ये वाला नहीं है तो, और ये नारियल का तेल। तो अब सबसे पहले एलोवेरा को अच्छे से धोकर हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। इसके साइड में कांटे होते हैं तो आप आराम से इसे काटें। तो साइड के कांटों को निकाल कर हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं। एलोवेरा हमारे स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाकर बालों को मजबूत बनाने का काम करता है। इसमें सिस्टीन और लाइसिन नाम के तत्व पाए जाते हैं जो बाल कम होने की समस्या को रोकते हैं। जैसे अगर आपका बाल झड़ता है तो आप एलोवेरा ऐसे कट करके डायरेक्ट अपने बालों में भी लगा सकते हैं, इससे बालों का झड़ना बंद हो जाता है। एलोवेरा हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, इसे हमें अपने बालों पे इस्तेमाल करना चाहिए। तो ऐसे छोटे टुकड़ों में हम काट लेंगे। तो अब हम नीम की पत्तियों को भी तोड़ लेते हैं। नीम एक ऐसा औषधि गुणों से भरपूर प्लांट है जिसका इस्तेमाल कई रोगों के उपचार में किया जाता है। स्किन की कई परेशानियों को दूर करने में नीम का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं नीम आपके बालों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है? जी हाँ, अगर आप लंबे और मजबूत बाल चाहते हैं तो नीम के पत्तों का इस्तेमाल करें। नीम के पत्तों का या पेस्ट लगाएं या नीम के पत्तों से आप अपने बालों को अच्छे से साफ़ करें। तो ऐसे ही हम सारे पत्तों को तोड़ लेंगे।
अब करी पत्ते को भी तोड़ लेते हैं। करी पत्ते का इस्तेमाल वर्षों से कर रहे हैं, लेकिन इनके कई गुणों से हम लोग अनजान हैं। करी पत्ता न सिर्फ खाने के स्वाद बढ़ाता है, बल्कि अगर इसका इस्तेमाल बालों पर किया जाए तो हेयर ग्रोथ तेज होने के साथ ही बाल हेल्दी और काले बनते हैं। करी पत्ता में iron, folic acid, phosphorus, vitamin C, vitamin A, vitamin E जैसे बहुत सारे इसमें गुणकारी तत्व होते हैं जो स्कैल्प पर असर करते हुए बालों की जड़ों को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग बनाते हैं। साउथ के लोग करी पत्ता का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि उनका बाल बहुत ही ज़्यादा काला और बहुत ज़्यादा सुंदर रहता है। इस तेल को बनाने के लिए हम डबल बॉयलर मेथड का उपयोग करेंगे। डबल बॉयलर मेथड से ही इस तेल को हम बनाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले एक बड़ा बर्तन ले लेंगे, इतना बड़ा हो कि इसमें एक और बर्तन आ जाए। तो बर्तन में अब हम पानी डाल देंगे और पानी को उबलने देंगे। पानी में हल्की सी उबाल आ गई है, तो अब हम इसमें एक और बर्तन रख देंगे जिसमें हमें ये तेल बनाना है। तो आप बनाते समय ये ज़रूर ध्यान रखिए कि जो बर्तन आप ले रहे हैं वो थोड़ा बड़ा होना चाहिए जिसमें एक और बर्तन आ जाए। तो अब ये बर्तन को हम थोड़ा सा ड्राई होने देंगे। अगर ये बर्तन गीला है तो उसे पहले थोड़ा सा ड्राई होने दें, नहीं तो आपका तेल जो है वो ख़राब हो जाएगा अगर उसमें पानी होगा। तो ये देखिए बर्तन जो है ड्राई हो गया है। तो अब हम इसमें तेल डाल देंगे। तेल की क्वांटिटी डिपेंड करता है कि आप ये तेल कितना बना रहे हैं, कितने लोगों के लिए बना रहे हैं और कितने दिन के लिए बना रहे हैं, उस हिसाब से आप इसमें तेल ले लीजिए। और तेल को हल्का सा गर्म होने दीजिए। उसके बाद अब हम इसमें कलौंजी डाल देंगे। तो 2 बड़े चम्मच इसमें हम कलौंजी डाल देंगे। उसके बाद इसमें 2 से 3 बड़े चम्मच मेथी दाना डाल देंगे। ये मैं 200 ml oil के हिसाब से बना रही हूँ, तो आप अपनी ऑयल की क्वांटिटी देख लीजिएगा। उसके बाद अब हम ये जो एलोवेरा कट करके रखे थे ये एलोवेरा भी डाल देंगे। आप ये एलोवेरा जितना छोटा काटेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। उसके बाद अब हम इसमें 1 से 2 बड़े चम्मच अरंडी का तेल डाल देंगे।
और उसके बाद अब हम इसमें करी पत्ता डाल देंगे, नीम पत्ता डाल देंगे और इन सारे चीज़ों को डालकर हम एक बार मिला देंगे और हम इन्हें अब पकने देंगे। इस ऑयल को बनाने के लिए एक बात का ध्यान रखना है कि इसे डबल बॉयलर मेथड से ही बनाना है। आप इसे डायरेक्ट नहीं पकाइएगा। डायरेक्ट पकाने से क्या होता है, जो भी चीज़ें इसमें आप डाल रहे हैं उसका जो बेनिफिट है वो ऑयल में अच्छे से नहीं मिलता है। इस तरह करने से इन सारे चीज़ों का जो बेनिफिट है वो काफ़ी अच्छे से ऑयल में आ जाएगा। तो आपको हमेशा ऐसे ही पकाना है। तो इसे पकाते हुए मुझे आधे घंटे हो गए हैं। तो अब हम इसमें ग्लिसरीन डाल देंगे 1 से 2 बड़े चम्मच। उसके बाद गुलाब जल डाल देंगे। ये आप किसी भी ब्रांड के ले सकते हैं। डालने के बाद इन्हें हम अच्छे से मिला देंगे और पकने देंगे। तो ये जैसे जैसे पकता जाएगा इसका कलर जो है काफ़ी चेंज होता रहेगा। तो अभी आप देखेंगे ये कुछ लाइट ग्रीन कलर का है। तो ये जितना पकेगा इसका कलर उतना ही चेंज होता रहेगा। हाँ, ये बात सही है कि इस ऑयल को बनने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, करीबन 1 घंटे लगेंगे इस ऑयल को बनाने के लिए। बट फिर भी आप बिल्कुल भी जल्दी नहीं करिएगा, आप इसे इसी मेथड से बनाइएगा तो आपका ऑयल बहुत ही अच्छा बनेगा। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि मुझे ये पकाते हुए पूरे 1 घंटे हो गए हैं। तो आप ऑयल का कलर देख सकते हैं, ऑयल काफ़ी अच्छे से जो है पक गया है। और साइड में भी आपको दिखाई दे रहा होगा कि जो भी हमने कलौंजी वगैरह डाला था वो साइड में भी पक के अच्छे से लग गया है। तो इसका कलर आप अच्छे से देख सकते हैं। तो ये कुछ ब्लैक कलर में आ रहा है।
तो ऑयल हमारा काफ़ी अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसे निकाल कर इसे बाहर रख देंगे, ये ठंडा हो जाए। तो अब हम इसे छान लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने रख दिया है इसे ठंडा होने के लिए। तो अब इस तेल को हम छान लेते हैं। आप चाहे तो कपड़े से छान लें या किसी छन्नी से छान लें। तो ये मैंने ऑयल देखिए छान लिया है। आप इसे किसी कांच के बॉटल में रख कर लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। और अगर आपको ये ऑयल बना हुआ चाहिए तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करें, मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई करूँगी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।